विकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाली कोब वर्कर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट दव आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग भी बहुत अच्छी हैं तो अंतक इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बीना किस दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन गैरेक्टर जेनिवर को ओफेस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफेस में कोई भी नहीं था पर फिर भी हो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाजे से उनों ने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बार में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करते हैं क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसिन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते हैं इसका नाम में गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक की लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे कमफटेवल फिल कराने के लिए जोग स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचनक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने अलाम वेकरा दबाने की कोशिश की पर कुछ भी वर्ग नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरी में वे वे वेकरा करते हैं पर दुसरी साइड पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे, सैटरडे, संडे और दो दीन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ्ट के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है काय को अचानक से आईड आया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ नहीं हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो छुपकर जेनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए गहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ये ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राय कि आपर कुछ भी नहीं हुआ एक गंटा बीद गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी flight उसने miss कर दिया वो गुस्सा हो गे और सारी चीजों को गालिया देने लगे उसे प्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी बॉटल दिया जेनिवर उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाये ने का हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे बास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पहले दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विरबानी पी लिया था वो गाय को as a gesture एक चौकलेट दे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करने चाहिए हम यहाँ वर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंडे पीत गए थे हैं उसे पी करना था पर गाय के सामने इस तरीकी से टौलेट करना उसे अजीब लगता है गाय ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गएती हैं और फिर टौलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेप्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीव में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी गर्फ्रेंड वे गराने है जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को कॉल करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे का उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते है कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे की ड्राइग बनाने लगते है गाय ने जनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइग बनाई थी पर जनिफर उसके एक फनी से ड्राइग बनाती है जनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे में मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकर्स करने लग गये तो उन्हें भुगे थे तो जनिवर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकर्स करते हुए एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रेजी स्टोरी ये पताने लग जाते हैं जनिवर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाबरली में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शायमा रहा था पर बाद में हो गयता है कि मेरी एक कोवर कर दी हम एक बार ट्राइव पर गए थे वो ये पर इंटिमेट हुए थे ये सब पताते हुए उसे जनिवर के लिए फिलिंग्स आ गए जनिवर को भी इससे कोई भी प्रावलम नहीं था फिरे दोनों ये ही पर इंटिमेट हो जाते हैं इंटिमेट होने के बाद गाई ने जनिवर से गा ये तुमारे प्यार में पढ़ सकता हूँ ये पाद जनिवर को बहुत ही अजीब लगी वो उसे गया थी कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना जाती थी गाई को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचू थी एक दूसरे से बहुत ही दूर है इस सारा काय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचाना से गाय का बिहेवेल चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फोटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जूट कहा था किसी बिल्ली में अकाउंटन्ट है उसने कन्वेस किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो जैनिफर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांस चाता था वो जाता था कि जैनिफर उसे पहजाने इसी वज़ेश उसने सब कुछ किया था वो अपने पॉकिट से चावी निकालता है और ये लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उसमर गुसा होगी कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंड कर दी जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दी है पर गाये ने उसे पकड लिया जेनिफर स्ट्रगल करते हैं लिफ की की को मार दे दी है और इस वज़े से तूट गई थी अब ये एक्चुल में इस lift में first गहे थे जेनिफर गुसा होकर अपने शूर से गाय को unconscious कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर गाय conscious था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जेनिफर के होश में आने के बाद गाय उसे गहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहाले हमें हमारे बीच में कोई भी distraction नहीं था, तो हमें एक दूसरे को जान पाए, practically हमारे पूरी relationship इस lift में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और break up भी हो गया जैनिवर अब भी बहुत गुस्सा थी उसने अपने फियांसे के लिए जो gift लाया था कि गाय ने चेक किया इसमें एक अच्छा चे शर्ट है जो गाय पहन लेता है गाय के बास भी एक gift है जिसमें cigar, lighter और एक cutter है गुस्से में गाय ने lift का एक light तोड़ दिया फिर उसे idea आता है कि या light बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के portal से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिफर से कहता है कि तुम मुझे support दो मैं उपर जा कर इस lift को खोल दूँगा जैनिफर उस पर balloon नी करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें open कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिफर ने कही दी वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा time spent किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे help करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आके उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बनाकर उपर आ जाता है जैनिफर ज़रा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब ही नीचे से गाय आया और उससे पकड़ कर फिर से लिफ में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिफर होश में आ गई लिफ तैसने थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होश आने के बाद हो गयता है यह सब वर्ग नहीं करेगा हमने बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोड में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अभ कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जैनिफर उसे बहुत ही बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यों गाय गयता है कि मैं हर रोज तुमें देखता था तुम बहुत दी ब्यूटिफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हूँ इस वज़े से मैं कभी भी तुमें अप्रोज नहीं कर पाता मैं हमेरे जासे सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल में एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडेंट हो गया उस पर चार्जर लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वो बहार आ गया पर बहार आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गए और उसे सिक्रिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जेनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओर लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निकसिड में हम देखते हैं कि मैट के साथ काम करने वाला सिक्रिटी गार्ड ये अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने निवाला था पर girlfriend को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में Jennifer और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी help करने के लिए पहुश गया friend आया और लिफ को open करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी open हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस आता है तभी गाय जेनिफर पर हमला करकर उसे बेहोश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे help की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने lift को चालू करकर उसे मार डाना वो लिफ में उसकी body रख देता है जेनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने shower लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने friend की girlfriend को उसने notice किया वो इसके boyfriend के बारे में उसे बुच्छती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया girlfriend जना suspicious होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ली कर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की body को जला देने वाला था वो जब ट्रंग खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अब भी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को ही डिस बिन में डाल गए पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको ये वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजएगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आत रहत हूँ तो प्लीज इस चानल का सब्सक्राइब कर दिजए और बेल एडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ दबते के लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया